तो गाइज मैंने अपने पिछले हफ्ते की स्मैकडाउन वीडियो के अंदर बताया था कि स्मैकडाउन के ऑफ एयर होने के बाद हमने एक सेगमेंट देखा जहां पे the Usos versus RK Bros के बीच में कॉन्ट्रैक्ट साइनिंग चल रही थी। अब उस कॉन्ट्रैक्ट साइनिंग के अंदर होता यह है कि दी ऊसोस अटैक कर देते हैं आर के ब्रोस के ऊपर और इसके बाद Roman Reigns ज्वाइन कर लेते हैं दी ऊसोस को और ब्लड लाइन अटैक कर देती है आर के ब्रोस के ऊपर। इसके बाद हमें Drew McIntyre देखने को मिलते हैं जो कि आर के ब्रोस की हेल्प करने के लिए आते हैं और Roman Reigns के ऊपर अटैक कर देते हैं और बाद में Roman Reigns को वहां से भागना पड़ता है। तो यार मैंने अपनी उस वीडियो के अंदर बताया था कि वो जो सेगमेंट था वो एक शूटेड सेगमेंट था जो कि स्मैकडाउन के अंदर ही हमें देखने को मिलने वाला है। तो इस हफ्ते की स्मैकडाउन के अंदर हमें वही चीज देखने को मिलती है। यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट साइनिंग हो रही होती है और ऊसोस आर के ब्रोस के बारे में कुछ बोलते हैं। इसके बाद रैंडी ऑर्टन ऊसोस के बारे में बोलते हैं और फिर ऊसोस अटैक कर देते हैं आर के ब्रोस के ऊपर। इसके बाद Roman Reigns आते हैं, वो ज्वाइन करते हैं और ब्लड लाइन पूरी तरीके से आर के ब्रोस के ऊपर हावी होती है। तब आर के ब्रोस को बचाने के लिए Drew McIntyre आते हैं और Drew McIntyre Roman Reigns पर हावी हो जाते हैं और फिर Roman Reigns को वहां से भागना पड़ता है। अब शॉकिंग मोमेंट ये नहीं था कि Drew McIntyre ने Roman Reigns के ऊपर हमला कर दिया, क्योंकि हम सबको यही लग रहा था कि शायद बैकलैश के अंदर हमें Drew McIntyre versus Roman Reigns का मुकाबला देखने को मिलने वाला है। लेकिन पॉल हेमन के दिमाग में कुछ और ही चीज चल रही होती है। पॉल हेमन जाते हैं बैक स्टेज और एडम पियर्स से बोलते हैं कि जो बैकलैश के अंदर मैच होने वाला है the Usos versus RK Bros के बीच में, उस मैच को चेंज करके the Usos and Roman Reigns versus RK Bros and Drew McIntyre का कर दिया जाए। बट एडम पियर्स बोलते हैं कि बैकलैश के अंदर जो मैच होने वाला है वो Tital Unification match है, इसको चेंज नहीं किया जा सकता है। इस पर पॉल हेमन एडम पियर्स को धमकी देते हैं और अब यार शायद हमें जो Tital Unification match देखने को मिलने वाला था बैकलैश के अंदर वो ना मिले। वैसे यार WWE के इस फैसले पर ट्विटर पर लोग भड़के हुए हैं। खैर अब बात करते हैं स्मैकडाउन के कुछ और मैचेस के बारे में। तो Drew McIntyre और सेमी ज़ेन का steel cage match था। अब इसमें कुछ ज़्यादा बताने के लिए तो है नहीं है क्योंकि ये एक प्रिडिक्टेबल मैच था जहां पे Drew McIntyre की ऑब्वियसली जीत होने वाली थी। तो Drew McIntyre इस मैच को जीत जाते हैं। बात करते हैं beat the clock challenge की, जहां पे हमें Ronda Rousey और शॉट्जी के बीच में मैच देखने को मिलने वाला था। इसके बाद Charlotte Flair वर्सेस आलिया के बीच में मैच देखने को मिलने वाला था। तो सबसे पहले हमें Ronda Rousey और शॉट्जी के बीच में मैच देखने को मिलता है, जहां पे Ronda Rousey एक मिनट इकतालीस सेकंड के अंदर ही शॉट्जी को आई क्विट करवा देती हैं। अब इस एक मिनट इकतालीस सेकंड के अंदर ही शार्लेट फ्लेयर को आलिया से I quit करवाना था, बट आलिया एक मिनट इकतालीस सेकंड से ज्यादा सर्वाइव कर जाती हैं और शार्लेट फ्लेयर यहाँ पे हार जाती हैं इस चैलेंज को। इसके बाद शार्लेट फ्लेयर ने अपनी सारी भड़ास ड्रू गुलक पर निकाली और उन्हें रिंग से मारा और इसके बाद स्मैकडाउन हो गई खत्म। तो यार वीडियो को भी यहीं खत्म करते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को दबाना ताकि लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आप लोग को सबसे पहले मिल जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।